हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं ZEE ENTERTAINMENT के स्टॉक के बारे में। सारी बात जानेंगे, सारे पैरामीटर पे बात करेंगे और आने वाले सपोर्ट और RESISTANCE भी जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, स्टॉक से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं। अगर आपने अभी तक डीमैट अकाउंट नहीं खोले हुए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है एंजल ब्रोकिंग और जीरोधा का, वहां से आप खुला सकते हैं, आपको अच्छा डिस्काउंट मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। तो सबसे पहले बात करेंगे स्टॉक का डिलीवरी क्वांटिटी से। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक का डिलीवरी क्वांटिटी 9.57% देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करेंगे स्टॉक का पीई रेशियो के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक का पीई रेशियो 34.99 है और सेक्टर पीई माइनस नाइन पॉइंट फोर जीरो है। और डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 0.16% देखने को मिल रहा है। 2 से 3% का अच्छा डिविडेंड यील्ड माना जाता है, बट ये स्टॉक 1% से भी कम डिविडेंड यील्ड प्रोवाइड करती है। तो ये सब चीज़ को आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो current price is less than the intrinsic value. अभी जो प्राइस चल रहा है वो कम है इंट्रिंसिक वैल्यू से। रिटर्न वर्सेस एफडी रेट की बात करें तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं stock has been generating better return on equity than bank FD. Stock bank FD से अच्छा रिटर्न बना के देती है। तो ये सब चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। डिविडेंड रिटर्न की बात करें तो stock does not offer attractive dividend return. Stock अच्छा डिविडेंड रिटर्न प्रोवाइड नहीं करती है। एंट्री पॉइंट की बात करें तो good time to consider as a stock is not in overbought zone. अभी सही टाइम है स्टॉक में इन्वेस्ट करने के लिए, अभी स्टॉक ओवरबोट जोन में नहीं है। तो ये सब चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक बार स्टॉक का फाइनेंशियल लेवल पे नज़र डालते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं रेवेन्यू में एक अच्छा इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है, बट प्रॉफिट में अच्छा इंक्रीमेंट आया था, बट 2020 में थोड़ी कमी देखने को मिल रहा है 2019 के मुकाबले। तो ये सब चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक बार स्टॉक का शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 1% का स्टेक प्लेज में रखा गया है और प्रमोटर और प्लेज मिला के 4.77% का स्टेक है। और म्यूचुअल फंड के पास 3.77% का स्टेक देखने को मिल रहा है और डीआईएच के पास 9.68% का स्टेक है और एफआईएच के पास 67.32% का स्टेक है और अदर पार्टीज के पास 18.23% का स्टेक देखने को मिल रहा है। तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक बार देख लेते हैं एक्सपर्ट का क्या मानना है इस स्टॉक के बारे में। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं 65% एक्सपर्ट का ये मानना है कि इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना सही है, शॉर्ट टर्म के लिए भी और लॉन्ग टर्म के लिए भी। तो ये सब चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक बार टेक्निकल लेवल पे देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं आरएसआई अभी बियरिश सिग्नल दे रहा और मनी फ्लो इंडेक्स अभी न्यूट्रल बता रहा और एमएसीडी अभी बियरिश सिग्नल दे रहा है। तो ये सब चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट करना चाहते हैं थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में इन्वेस्ट करें पैटर्न इन्वेस्टमेंट की तरह, ताकि एवरेज रहे। तो ये सब चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। चलिए एक बार स्टॉक का सपोर्ट और RESISTANCE देख लेते हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं स्टॉक का पिवट पॉइंट है 290.75 और स्टॉक का फर्स्ट RESISTANCE है 204.10 और स्टॉक का सेकंड RESISTANCE है 216.40 और थर्ड RESISTANCE है 229.75 और स्टॉक का फर्स्ट SUPPORT है 178.45 और सेकंड SUPPORT है 165.10 और थर्ड SUPPORT है 152.80, जो कि आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। अगर आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट किए हैं या करना चाहते हैं तो ये SUPPORT और RESISTANCE आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो आज के वीडियो में बस यहीं तक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से कर दीजिए। स्टॉक से रिलेटेड वीडियो लाते रहते हैं।